चटा समिधान संसोधन मुंबई वर्सिस इनाइटिड मोटर्स के मामले में सुप्रीम कोट के दौरा ये कही जाने पर कि राज्य आंतरिक विक्रया पर कर लगा सकता है इस बात के चलते भारत संग को लगा कि इससे डबल टेक्सेशन का इश्यू क्रेट होगा उससे संग की आ आत्मी अनुसुची में जो राज्यों से जब्वदित जो इंट्रीज हैं लिस्ट टू की उससे लिस्ट वन में एक एंट्री को सिफ्ट किया गया इसके लावा अनुछेद 279 और अनुछेद 286 में भी बदलाव किया गया क्योंकि उसमें टेक्सेशन इंक्वारी कमिशन की जो रिपोर्ट थी उसके नुसार पार्लेमेंट को विक्रे से सम्मंदित प्रिभासा देने की बात कही गई थी और उसमें ये का गया था कि जो सेल परचेज का इशू होता है इंटर स्टेट ट्रेड में उसमें विक्रे क्या है इंटर स्टेट ट्रेड में आयात निर्यात म या विदिन स्टेट जो ट्रेडिंग है उसमें विक्रे की प्रिभासा भी इस स्विधान संसोधन के द्वारा दी गई स्विधान का सातवा संसोधन मुख्य रूप से स्टेट रियोर्गनाईजेशन और उतन यायलों की विवस्था में कुछ बदलाओ के संबन्दित था सबसे पहले तो उस समय तक चार त्रह के राज्यों की विवस्था भात में थी स्टेट रियोर्गनाईजेशन एक्ट को इंप्लिमेंट करने के लिए इस समिधान संसोधन को लाया गया और इसके बाद सबसे मुख्य रूप से समिधान के अनुछेद एक में बदलाओ किया गया इसके साथ ही स्टेट वन और स्टेट फोर में भी बदलाओ किया गया कई अनुछेद जैसे अनुछेद 80, 81, 82, 153, 158, 111, 249, 40, 41, अनुछेद 258, 298, 90, 350, A, B, 321 इन सब में भी बदलाओ किया गया या कुछ अनुछेद जोड़े गया राज्यों के अलावा उच नयायलियों से सम्मंदित भी जो बदलाओ किया गया जैसे कि पहले उच नयायलियों में नयाधीजों की जाट जो कितनी संख्या होगी इसमें अपर लिमिट थी उसको हटा दिया गया था उससे पहले जो उच नयायलियों की नयाधीज थे वो सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस नहीं कर सकते थे उसमें उस बदलाओ के चलते उसमें ये कहा गया कि अब रिटार्मेंट के बाद उच नयायलियों की नयायधीज सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस कर सकते हैं इसके अलावा ये भी व्यस्ता की गई कि क्योंकि उसमें राज्यों की व्यस्ता में बदलाव हुआ तो कोई एक ही उचने आले एक सी जादा राज्यों या केंदर साचित परदेशों पर कार्या चेतर के हिसाब से वो कार्या कर सकता था ये भी उसमें बदलाव किया गया अनुछेद 371 में अंतरप्रदेश के लिए कुछ व्यस्ता की गई जो कि उस स्टेट के लिए जरूरती बाद में 311 स्पेशल प्रोविजन वाला अनुछेद बना इसके लावा 350A और 350B अनुछेद जोड़े गए जिसमें बच्चों के लिए प्राइमरी एजूकेशन में मदर टंग में पढ़ाया जाना और एक लेंग्विज कमिशनल का अपॉइंट किया जाना ये भी उसमें किया गया तो शात्वे समिधान स्वधन में मुख्या रूप से यही बदलाव किया गया अथवे समिधान स्वधन के दवारा समिधान के अनुछे 1334 में बदलाव किया गया उसमें कहा गया कि अनुसुचित जातियों, अनुसुचित जन जातियों एवं एंगलो इंडियन्स के लिए लोकसभा एवं विदान सभाओं में, रज्यों की विदान सभाओं में दस वर्ष के लिए जो रिजर्वेशन था उसको बढ़ाकर 20 वर्ष तक कर दिया गया यही था भारती समिधान का आठमा संसोधन समिधान का नौवा संसोधन इन री बेरुबरी के मामले में सुप्रिम कोर्ट ने जो प्रामस दिया था उसको कार्यानुवित करने के लिए किया गया इन री बेरुबरी के मामले में सुप्रिम कोर्ट ने कहा कि भारत को अपना चेत्र किसी और देश को धर्पित करने के लिए भारत के समिधान में संसोधन करने की जरूरत है और उसी के अनुसार समिधान में संसोधन किया गया और बेरुबरी के मामले में जिन छित्रों को पाकिस्तान को दिये जाने की बाद थी वो दिये गए समिधान का दंस्वा संसोधन दादरा नगर हवेली को भारत संग में जोड़े जाने से संबंदित है 1961 में फरी दादरा नगर हवेली की वरिष्ट पंचायत ने डिसाइड किया कि भारत उन्हें अपने अंदर इंटिग्रेट करे और ये रिजुलिशन जब भारत को दिया गया तो उन्हें दादरा नगर हवेली की लोगों की भावनाव को जान में रखते हुए भारत ने दादरा नगर हवेली को भारत में इंटिग्रेट करने का डिसाइड किया और उसी को कर्यानवित करने के लिए स्मिधान की अनुसुची एक तथा अनुचे 240 में बदलाव करके दादरा नगर हवेली को भारत की एक यूनियन टेरिट्रिव बना दिया गया ये था स्मिधान का दस्वा स्थोधन